नोबेल पुरस्कार पाने के बाद 1916 में रविंद्रनाथ टैगोर दूसरी बार अमेरिका गए। तब वहां उन्हें तीन महीने तक रहने का मौका मिला। उसी दौरान उनकी मुलाकात जापान के प्रसिद्ध कवि, नाटककार और साहित्यिक आलोचक योने नोकुची से हुई। नोकुची की गिनती जापान के प्रमुख आधुनिकतावादी लेखकों में होती है। वह कविताओं के माध्यम से आधुनिकता के साथ साथ विद्रोह और प्रेम की बातें करते थे। जापान के पारंपरिक सामाजिक मानदंडों और रूढ़िवादी विचारों के खिलाफ विद्रोह के स्वर उठाते थे। दोनों कवियों के बीच साहित्य, कला और संस्कृति पर गहन चर्चा चल रही थी। इसी बीच नोकुची ने टैगोर से पूछा, आपकी कविताएं मेरी कविताओं से अलग होती हैं। मैं आपसे बहुत प्रभावित हूँ। उनमें प्रकृति का इतना सुंदर वर्णन कैसे हो जाता है? क्या आप मुझे प्रकृति से जुड़ने का कोई रहस्य बता सकते हैं? टैगोर ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, रहस्य तो कोई नहीं है, लेकिन एक बात मैं जरूर कह सकता हूँ कि प्रकृति को समझने के लिए हमें उसके करीब जाना होगा। हमें उसके हर रूप को, उसकी हर आवाज़ को महसूस करना होगा। हमें पेड़ों की सरसराहट, नदियों की कलकल और पक्षियों के चहचहाने में ईश्वर की वाणी सुननी होगी। साथ ही रविंद्रनाथ ने नोकुची को शांतिनिकेतन आने का निमंत्रण दिया। जापानी कवि टैगोर के आमंत्रण पर शांतिनिकेतन आए। वहां उन्होंने प्रकृति के सान्निध्य में रहकर ध्यान और चिंतन किया। शांतिनिकेतन के इस अनुभव ने उनके जीवन और उनकी कविताओं पर गहरा प्रभाव डाला। जाते समय जापानी कवि नोकुची ने प्रकृति से जुड़ाव पर रविंद्रनाथ के विचारों पर सहमति हुए कहा, आपकी बातें मैं समझ गया। विचारों को जोड़ने में से ही जीवन समृद्ध हो सकता है।